हेलो गाइज नमस्कार स्वागत है आपको एक नई वीडियो के साथ दोस्तों आज हम बात करने वाले कैनन EOS 200D Mark II के अन्बॉक्सिंग तो दोस्तों जल्दी से इस बॉक्स के अन्बॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं तो गाइज यह बॉक्स कुछ इस प्रकास से दिखता है और इसके उपर कुछ इनिशली डीटेल दे रिखियें इसके उपर दे रिखा है यह वस्तु हंड़ी मार्क टू जो कि आता है 1855 इस टीम कीट लैंस के साथ आता है और इसके साथ देर रिखा है 24 मेगा फिक्सल का इसके साथ और इसके साथ में है यह वाइफाई और ब्लुटूथ यह डीटेल कुछ इस बॉक्स के उपर दे रिखिये तो अब बात करते हैं जल्दी से इस बॉक्स को अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं जल्दी से तो गाइस जैसे कि आप देख पारें यह बॉक्स मैंने पहले पहले ऑपन कर दिया था एड़ टाइम अप डिलेवरी तो अब जल्दी से बॉक्स को उपन करते हैं और देखते हैं जल्दी से कर दो जिसके ओपर यह आता है कुछ है एन्रॉप और कम्प्लिमेटरिटर्य ट्रेनिक लिए कुछ काड़ मेंद्ध इसके साहिता से आप camera को operation कैसे करना है वो सारी details के सकते हैं इसके गोठेस्थमा सारी बटन के बारे में जानकारी ले सकते हैं से यह थी तो दोस्तों यहाला है warranty card है । जिसमें साफ online register करके यर की warranty पा सकते हैं अपने camera पे तो आप जरूर इसको online register करके आप two-year के वारंटी ले सकते हैं और रेइस्टर करने के लिए आपको इसकी इसकी फोटो फोटो और इतने विल की फोटो लगानी पड़ेगी इसके लगानी पड़ेगे और इसके सीरी लंबर लगाने पड़ेंगे तो यह ओनलाइन आपको कर देना है अब बॉक्स के अंदर की बात करते हैं तो बॉक्स के अंदर के फस्ट सबसे पहले आता है यह बैटरी आती है जो की यह बैटरी के साथ में यह चार्जर है यह बैटरी का चार्जर है और उसके साथ में बैटरी चार्जर के लिए यह केबल चार्जर केबल है यह वाली बैटरी चार्जर और चार्जर केबल है और इसको भी रखते हैं साइड में भी और उसके साथ में आता है यह कैनन का इस्ट कि कुछ इस्ट्रीप है कि उसके बाद यह वाला है कुछ किट लेंस है इसको जल्दी से बाहर निकलता हूं कि यह 1855 mm का किट लेंस है जो कि इस पर कुछ डीटेल्स वगड़ा देर रहे हैं यह 1855 mm लेंस इमेज इस्टेबलाइजर के साथ आता है और यह वाला आटो इसके उपर यह पर यह पर यह पर दे रहे हैं और यह कुछ लैंस इस परकार से हैं कि तो यह है अपना कैमरा तो अब इसके बारे में डीटेल बात करते हैं पहले मैं सारा बॉक्स इसको फटा देता हूं फिर इसके बारे में डीटेली बात करते हैं तो गाइज यह है अपना कैनन टूहंडेटी मार्क टू तो यह कुछ इस परकार से यहां यह डाइल बटन है यह जिसमें अपन मैनूल और इसके नोगे रहा आटो वे सैट कर सकते हैं डाइल बटन से और इसके साथ में इसके साथ में यह सकते हैं और सब्सक्राइब है डिस्प्ले रहे हैं और यह यह जूम इन जूम आउट के लिए भी है और इसके साथ में अपन मार्किंग सेट कर सकते हैं और एक्सपोजर को लॉक भी कर सकते हैं और यह कुछ सैट करने के लिए अप डाउन लाइट के लिए है और यह कुछ प्रिवियू देखने के लिए और यह डिलीट का बटन और इदर की साइड अपने बात करें हैं तो इदर की साइट में यह पोर्ट है और एक यूस्वी टाइप की फोट है तो यह दो पोर्ट इदर की साइड में बात करें यहां पर एक यह रिमॉट के लिए बटन दे रखाएं यहां पर अगर आप इसको रिमॉट करना चाहता तो तो यहां पर एक रिमोट लगा के वीडियो और बना सकते हैं और इसके साथ में एक माइक देर का 3.5 mm की जैक के साथ में उसको लगा के करें के लिए तो यूज मिले सकते हैं और इसी के साथ में यह यहां पर इसको देखेंगे तो यह यह इसका है फ्लेस के लिए फ्लेस के लिए पहले या बटन आता था उसके लिए एक्टन लग कोई बटन नहीं दिया डायट अपन के यहां से उठाना है इसी था और मैनूली इसको उपर नीचे करने के लिए दे रहे है दोनों साइट देर का इधर से भी और इधर से वी दोन Valve करना है तो यह तो कुछ अपर से है और अपनको मैंस करना और पаюсь रहे को ना करना है और प्र रोटिट करना है क्लोकॉइस दिक्रे दिख हो चुका है और अब सो पावरोन करते हैं और ट्राइब कारते हैं नहीं पही पाटन्स को अनकेको आप उट्र नहीं करने है यह देख पा रहा है यहाँ हो चुका है आजगी अपको यह वीडियू कैसे लगी है द्रूर मुझे अरे मुझे आप आपको अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले जहिंद